Hi guys, welcome to Sarkar traders. Sarkar traders के अंदर मैं कौशिक सरकार आपके साथ next day Nifty and bank Nifty prediction बहुत ही क्लियरली आपको समझाता हूँ कि आपको किस लेवल पे कॉल लेके चलना है, पुट लेके चलना है, कौन से स्टॉक आपको बेहतरीन रिजल्ट देगा। तो I think इस वीडियो को अगर पूरा अंत तक आप देखते हैं तो आपको कोई टेलीग्राम चैनल, कोई पेड सर्विस, किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगा और साथ में लर्निंग भी साथ में होते रहेंगे। तो चलिए गाइज देखते हैं आज का पूरा दिन मार्केट किस तरीके से बिहेव किया और कल के दिन हमें कहाँ पे ट्रेडिंग का अच्छा मौका रहेगा। ओके, देखिए जैसे हमने कल आपको आज का resistance point, support point provide किया था निफ्टी एंड बैंक निफ्टी, सबसे पहले हम ये देख लेते हैं। तो कल के दिन पे हमने यहाँ पे आपके साथ प्रोवाइड किया था कि निफ्टी के लिए 16,540 ये लेवल है। आप क्लियर देख लीजिए, जो पी लेवल है ना, इस लेवल से ऊपर चला जाएगा तो आपको हो गया है कॉल साइड। ये पी लेवल है, इस लेवल से नीचे होगा मार्केट तो रहेगा पुट साइड। ओके, ये क्लियर है। तो हमने निफ्टी के ऊपर क्या देखे थे, निफ्टी को और हमने क्लियर ये देख पाए थे कि मार्केट मॉर्निंग ओपन होने के बाद, मॉर्निंग ओपन होने के बाद थोड़ी देर बाद इस लेवल को हमने ब्रेक किया तो तब से हमारा कॉल साइड का व्यू होना चाहिए। ओके, और सिमिलरली बैंक निफ्टी 35,580, अब देखिए 35,580 कहाँ पे है, यानी कि 35,600 ये जो लेवल है इस लेवल को ब्रेक नहीं कर पाया पूरा दिन, पूरा दिन, तो हमें बैंक निफ्टी के अंदर बड़े मोमेंटम आया नहीं। और निफ्टी हमारे को इस लेवल को 16,544 इस लेवल को मॉर्निंग का सेशन पे ही ब्रेक कर दिया। तो जैसी ब्रेक किया तो उसके बाद निफ्टी में क्लियरली ऑन वे मोमेंटम हमें देखने के लिए मिला और ये लेवल हमारे को ब्रेक होता हुआ मिला था इस जगह पे। क्लियर, ये जो जगह है यहाँ पे हमें क्लियरली ब्रेक होता हुआ मिला। ओके, और उसके बाद से कंटिन्यू ऑन मूवमेंट। अब देखो लोग यहाँ पे फंस जाते हैं, ये डाउन, बट ये जो डाउननेस है यहाँ पे भी टेक्निकली बहुत अच्छा सपोर्ट था। और कल का वीडियो में मैं आपको बहुत क्लियरली ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दिया था कि मार्केट जैसी इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक होगा। आपने अगर कल का वीडियो पूरा नहीं देखे होंगे या शुरू का एक या दो मिनट देखे होंगे तो आपने पछताते होंगे। ओके, तो हमेशा बोलता हूँ पूरा वीडियो देखिए, जो मैं टेक्निकल पॉइंट को बता रहा हूँ उसे समझिए। तो कल के लिए जो निफ्टी का रेजिस्टेंस बन जाता है, जो ये हाई है बहुत क्लियर है। आ, मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि मार्केट इस हाई के ऊपर ही ओपन हो। अब देखो मैं यहाँ पे बिल्कुल ही भरपूर कॉल पोजीशन लेके चलता, लेकिन मैं नहीं चला। क्यों? क्योंकि फर्स्ट ऑफ ऑल मेरा डिसिप्लिन के अंदर ये आता है कि मैं ओवरनाइट नहीं करूंगा। सेकंड ऑफ ऑल ओवरनाइट क्यों नहीं करूंगा? क्योंकि बीच में मामा जी का शादी है, मामू जी का शादी है। क्या है मामू जी का शादी? ग्लोबल मार्केट। अब पता नहीं रात को ग्लोबल मार्केट क्या हो जाएगा।
ओके, बस ये कारण है कि मैं ओवरनाइट नहीं करता हूँ। फिर भी हम कोशिश करते हैं कि ग्लोबल मार्केट के ऊपर एनालिसिस करने का, लेकिन ग्लोबल मार्केट के ऊपर एनालिसिस अगर करूंगा तो अभी बहुत ज़्यादा क्लियर सिचुएशन पे नहीं है। तो अगर हमें ग्लोबल मार्केट से थोड़ा सा नेगेटिव संकेत आता है और मार्केट ऐसे इसी जगह पे कोई ओपनिंग होता है तो हमें देखना है कि इस जगह पे सपोर्ट ले रहा है कि नहीं। सपोर्ट लेने के बाद जो मैं कल का लेवल आपके साथ प्रोवाइड किया हूँ इस टेलीग्राम चैनल पे, अगर आप नहीं जुड़े हैं इस टेलीग्राम चैनल पे तो यहाँ पे जुड़ जाइए, यहाँ पे जुड़ जाइए। आप ट्रेड करना ना करना आपका समझदारी के ऊपर डिपेंड करता है। और आप यहाँ पे आप हर रोज का परफॉर्मेंस हमारा देख सकते हैं, यहाँ पे परफॉर्मेंस है। अब मैं आपको कल के लिए जो लेवल दिया हूँ वो मैं दिखाता हूँ। ये है कल के लिए लेवल। निफ्टी का लेवल रहेगा 16,572, 16,572, यानी कि ये जो लेवल है इस लेवल से ऊपर निफ्टी रहेगा तो हमारे को कॉल साइड में रहना है। अगर यहाँ से ज़्यादा गैप अप हो गया, हमने लास्ट पोजीशन कहाँ पे दिया 16,690 है ना, यानी कि 700, 700 करीब में ओपन होता है। ध्यान से सुनिएगा, आपको यहीं से पूरा कुछ मिल जाएगा कि कैसे ट्रेडिंग करेंगे आप। अगर मिल रहा है आपको तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और आप लोगों को लाइक का जो सीन है वो सीन मुझे पता चलता है कि मेरा वीडियो आपको कितना काम आ रहा है, ठीक है। देखिए फ्री में मैं बहुत क्लियर कॉल देता हूँ टारगेट स्टॉप लॉस के साथ, तो मुझे नहीं लगता है टेलीग्राम चैनल पे फ्री टेलीग्राम चैनल ऐसे कोई मिलेगा जहाँ पे आपको clear target and stop loss देता है। तो मैं यहाँ पे क्या एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, ग्लोबल मार्केट डाउन होगा और मार्केट 16,570 के करीब अगर ओपन होता है, यहाँ पे सपोर्ट लेके, यहाँ पे अगर सपोर्ट लेके मार्केट रहता है और इसके धीरे धीरे ऊपर जाता है तो आपको ये इस लेवल के ऊपर सीई साइड लेके चलना है। अब बोलेंगे सर कौन सी सीई लेके चलूं, देखो इसमें मैं हमेशा हर रोज कहता हूं आपका डिसिप्लिन के अंदर ये रखिए, हर रोज मैं नियर अबाउट हंड्रेड रुपीज वाला स्ट्राइक प्राइस वाला कोई कॉल या कोई पुट में ट्रेड करूंगा। क्लियर। सिमिलरली बैंक निफ्टी के ऊपर भी हर रोज कहता हूं, जो पुराने मेरा फॉलोअर्स है सबको पता है, हर रोज कहता हूं बैंक निफ्टी में भी आपको 250 से 300 रुपया सिर्फ एक्सपायरी डे को छोड़ के ये डिसिप्लिन आप डेली का बना के चलो। टारगेट स्टॉप लॉस भी डेली का फिक्स रखो। ओके, तो निफ्टी का सिनारीज मैं बता दिया। अगर गैप अप होके 700 से ऊपर ओपन होता है और इससे नीचे नहीं आता है तो यहां से और ऊपर जाएगा, अदरवाइज इसके बीच में अगर ओपन होगा, इसका बीच में ओपन होगा तो ये हमारा सपोर्ट पॉइंट सी बाइंग के लिए बेटर है, ये रेजिस्टेंस पॉइंट पीई बाइंग के लिए बेटर है। That's all. Okay, अगर मुझे ये सपोर्ट पॉइंट से ब्रेक डाउन होता हुआ दिखाई देगा तो मैं यहाँ पे अगेन पी साइड के लिए बुलिश हो जाऊंगा। ओके, और सपोर्ट के लिए बात करूंगा 16,450 लेवल को, 16,450 लेवल को। बट मुझे जो डेटा प्रेडिक्शन एंड चार्ट के अकॉर्डिंग लग रहा है, मार्केट एक बुलिश रेडी शेडी गो होता है ना, On your march ready go, वो होने के लिए तैयार लग रहा है मुझे निफ्टी, ठीक है। क्यों लग रहा है? क्योंकि मैं बाकी सेक्टर जब देख रहा हूँ, बैंक निफ्टी को देख रहा हूँ, बैंक निफ्टी का जाबाज स्टॉक देख रहा हूँ, तो सब में मुझे यही सिनेरियोज लग रहा है। अब मैं बैंक निफ्टी के ऊपर ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ आपके सामने। अब ट्रेंड लाइन के ऊपर एनालिसिस करेंगे कि ये सिनारीज मैं कल आपको बता दिया था, बट ये सिनारीज जब ब्रेक हुआ तो दोपहर के बाद लास्ट सेशन पे जाके ब्रेक हुआ। अब मैं बॉटम साइड में ट्रेंड लाइन आपके साथ ड्रॉ करता हूँ, तो अगर ठीक ठाक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करूँ तो लगभग ये जा रहा है आपको ट्रेंड लाइन, ठीक है। तो इस लेवल से ऊपर जब तक बैंक निफ्टी है, हमारा कॉल साइड का व्यू है, साथ में हमारा जो डेटा प्रिडिक्शन आपको बताया हूँ उसमें क्या आ रहा है, उसमें आ रहा है thirty five thousand five hundred fifty five, thirty five thousand five hundred fifty eight, यानी कि नियर अबाउट इस लेवल के ऊपर मार्केट जब तक रहेगा हमारा कॉल साइड का व्यू रहेगा। अब देखना होगा ज़्यादा गैप अप ना हो जाए, अगर गैप अप होगा तो ये लेवल है thirty five thousand seven hundred fifty, इस लेवल से ऊपर होगा तो आपको और क्लियर हो गया बैंक निफ्टी के लिए, ठीक है। जब तक ना thirty five thousand five hundred level को नीचे क्लियरली नहीं आ रहा है तो मैं पुट साइड में नहीं जाऊंगा, दैट्स ऑल. और क्या चाहिए, थोड़ी सी अपना दिमाग लगाइए, थोड़ी सी टेक्निकल लगाइए। हमेशा कहता हूं एक डाउनफॉल के बाद ग्रीन कैंडल बना, ग्रीन कैंडल का हाई के ऊपर बाइंग करो। एक मैं जो लेवल दे रहा हूं thirty five thousand seven hundred fifty, इसका करीब में अगर ग्रीन कैंडल बनता है, इस ग्रीन कैंडल के ऊपर बाई करो, इसका नीचे स्टॉप लॉस लगाओ, दैट्स ऑल. मैं बहुत ज़्यादा यहाँ पे कुछ भी नहीं है, मुझे कॉमर्स चाहिए, मुझे ऑनर्स होना चाहिए, मुझे एजुकेटेड होना चाहिए, नो गाइज। ओके चलो अब मैं देखता हूँ ऑप्शन चेन में क्या स्थिति है। और आज देखो निफ्टी को ना पूरा रिलायंस ने भगाए, फुल्ली रिलायंस ने भगाए, ठीक है। और जब रिलायंस सबसे बड़ा वेटेज वाला स्टॉक रिलायंस टॉप गेनर पे रहेगा तो बाकी कोई साथ आए या ना आए कोई फर्क नहीं पड़ता है, निफ्टी तो भागेगा। और बैंकिंग स्टॉक का जो मैं बाकी स्टॉक देख रहा हूँ, ये हमारा फुल्ली चार्ट है जो हमारे को ऑनलाइन क्लास जो टेन डेज होता है उसमें मैं सिखाता हूँ। ओके, एक एक पार्ट बाय पार्ट करके सिखाता हूँ, तो इसको एक दिन में कवर करना नामुमकिन है, मुश्किल नहीं नामुमकिन है, तो इसलिए मैं इसके ऊपर ज़्यादा मैं आपको डिस्कस नहीं करता हूँ ताकि आप भी पाजल हो जाएंगे। ओके, मैं जब यहाँ पे बैंकिंग सेक्टर का बाकी स्टॉक देख रहा हूँ, देखिए मेरा वॉच लिस्ट कैसे बना हुआ है, तो वॉच लिस्ट इस तरीके से बना हुआ है, जो पूरा जो सेक्टर है, सेक्टर क्लोज होने के बाद बैंकिंग सेक्टर, पूरा बैंकिंग सेक्टर, तो H D F C bank क्या, क्या सिनारीज है आप देख पा रहे हैं, क्या सिनारीज है। बेरिश के बाद बुलिशनेस का स्थिति, I C I C I bank same condition है, कोटक बैंक सेम कंडीशन है, ओके बुलिशनेस ज़्यादा है। और उसके बाद एस बी आई बैंक इस हाई को ब्रेक होने के बाद चार सौ बहत्तर तिहत्तर के लेवल को ब्रेक होने के बाद चार सौ छिहत्तर एंड उसके बाद और ऊपर चलता रहेगा। इंडसइंड बैंक में तेजी आता हुआ दिखाई दिया, यानी कि सारे बैंकिंग सेक्टर तेजी तो आया है, लेकिन सिर्फ इनको रेडी शेडी गो होना बाकी है।
ओके, सिर्फ झंडा हिलाने के बाकी है, जैसे ही झंडा हिलाएगा हमारा बीपीटी शुरू हो जाएगा। ओके मेरा फौजी भाई हो, बीपीटी शुरू हो जाएगा, तैयार हो जाना। ओके चलो अभी चलते हैं ऑप्शन चेन में। तो ऑप्शन चेन में जो देखे हैं टॉप गेनर के अंदर रिलायंस है, बजाज फाइनेंस है, यानी कि जो बड़े स्टॉक है उसको हम देख पा रहे हैं, एचसीएल टेक है, आईटी सेक्टर, आईटी सेक्टर तो बिल्कुल क्या बोलते हैं, घड़े में पानी भर दोगे ना, फुल टॉपअप हो रखा है, अब वो, वो भी तैयार है। ओके, तो मुझे तो बहुत क्लियरली थंबनेल के ऊपर मैं दिखा दिया हूँ क्या मेरा व्यू है। सिर्फ ग्लोबल मार्केट किस तरीके से बिहेव कर रहा है ये थोड़ा देखने का बाकी है। ग्लोबल मार्केट से थोड़ी सी अगर हमें राहत मिल जाए तो डेफिनेटली जो आपको थंबनेल पे मिला है उसी अकॉर्डिंग निफ्टी चलेगा। ओके, तो आज जस्ट मार्केट एक्सपायरी क्लोजिंग हुआ है तो 16,600 एक बढ़िया सपोर्ट जा रहा है कल के लिए। अगर आपको मौका मिल जाता है यहाँ पे तो अच्छा बाइंग का अपॉर्चुनिटी रहता है, अदरवाइज 16,700 के ऊपर ऑप्शन चेन एक नज़र, एक नज़र काफ़ी है ऑप्शन चेन के लिए। क्या बोलते हैं ना, प्यार के लिए एक नज़र काफ़ी है, ऐसे कुछ बोलते हैं ना। तो मैं बोलता हूँ अगर ऑप्शन चेन आप सीखेंगे ना तो आपको बहुत क्लियरली मार्केट का व्यू आ जाएगा। ओके, तो मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ कि क्या देख पा रहा हूँ, 16,600 के पास अगर मौका मिल जाता है और यही डेटा प्रेडिक्शन रहेगा तो मेरा 16,600 एक बेटर बाइंग अपॉर्चुनिटी रहेगा। Otherwise global market gap up open कराता है तो 16,700 के ऊपर मेरा बाइंग अपॉर्चुनिटी रहेगा। ओके, पूरा वीडियो कैसे लगा आपको कमेंट सेक्शन में आपका कमेंट्स का इंतजार करूंगा। साथ में सुबह आठ बजकर पचास मिनट, आज मैं नहीं आया था बट कल सुबह मैं आठ बजकर पचास मिनट में आपके साथ जरूर आऊंगा। तो थैंक यू गाइस, अगर अच्छा लगा तो लाइक बटन में कंजूसी मत कीजिए। जय हिंद, जय भारत।